राजस्थान के कृषि मंत्री किरोड़ी लाल मीणा ने bhajan lal sharma कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया है। किरोड़ी लाल मीणा ने खुद अपना इस्तीफे का ऐलान किया है। वो राजस्थान सरकार में कृषि और ग्रामीण विकास मंत्री थे। किरोड़ी लाल मीणा कुछ समय पहले तक राज्यसभा सांसद थे, लेकिन विधानसभा चुनाव के दौरान सवाई माधोपुर से विधायक चुने गए थे। इसके बाद उन्हें भजनलाल कैबिनेट में मंत्री बनाया गया था। बताया जा रहा है कि किरोड़ी लाल मीणा ने दस दिन पहले ही इस्तीफा दे दिया था, लेकिन उन्होंने इसका ऐलान आज किया है। मीणा के इस्तीफे के बाद राजस्थान में अटकलों का बाजार गर्म है। मीणा ने इस्तीफा देने के बाद ट्वीट किया जिसमें लिखा है, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। मीणा के इसी ट्वीट में उनके इस्तीफे की वजह भी छिपी हुई है। तो देखिए, किरोड़ी लाल मीणा जो कि वरिष्ठ नेता हैं, राजस्थान बीजेपी के छह बार के विधायक हैं, वो अगर इस्तीफा दे रहे हैं और सार्वजनिक तौर पर ट्वीट करके इस बात की जानकारी दे रहे हैं, तो इसके पीछे के राजनीतिक मायने क्या हैं, सियासी मायने क्या हैं, इसका अंदाजा लगाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। इसके पीछे की वजह जो समझी जा रही है वो ये है कि लोकसभा चुनाव में किरोड़ी लाल मीणा को पूर्वी राजस्थान के सात लोकसभा क्षेत्रों की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। इसी दौरान मीणा ने कहा था कि अगर इन सात सीटों में किसी भी सीट पर बीजेपी हार जाती है तो वो इसकी जिम्मेदारी लेकर मंत्री पद छोड़ देंगे। मीणा ने जिन सात सीटों को लेकर शर्त लगाई थी उनमें चार पर बीजेपी हार गई थी। इनमें मीणा के प्रभाव वाला दौसा सीट भी थी। इसी के बाद अटकलें लगाई जा रही थी कि मीणा राजस्थान कैबिनेट से इस्तीफा दे सकते हैं। हालांकि यह भी कहा जा रहा है कि मीणा मंत्री पद के बंटवारे के बाद से ही नाराज थे और ये वाली जो वजह है वो ज्यादा प्रोमिनेंट नजर आती है क्योंकि किरोड़ी लाल मीणा अपने मुखर तेवर के लिए जाने जाते हैं, अपने आंदोलनों के लिए जाने जाते हैं, अपनी बात को स्पष्ट तौर पर कहने के लिए जाने जाते हैं। मंत्री पद के बंटवारे को लेकर नाखुश जरूर थे और अब उन्होंने लोकसभा चुनावों में हार की जिम्मेदारी लेते हुए इस्तीफा दे दिया है। आपको जानकारी दे दें कि दौसा सीट जो लोकसभा चुनावों में बीजेपी हारी है, कांग्रेस ने इस पर जीत दर्ज की। करौली धौलपुर में भी कांग्रेस को जीत मिली। अलवर की सीट पर भी बीजेपी जीती। टोंक सवाई माधोपुर में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा। कोटा बूंदी सीट पर बीजेपी के ओम बिरला जीते तो भरतपुर सीट कांग्रेस जीत गई। यहां से कांग्रेस की संजना जाटव जीती हैं। इन्हीं सीटों को आधार बनाकर किरोड़ी लाल मीणा ने इस्तीफा दे दिया है। लेकिन सियासत की जानकार ये जरूर बताते हैं कि किरोड़ी लाल मीणा ने अपने इस इस्तीफे से एक तीर से कई निशाने साधे हैं।